Hello प्यारे future doctors, very very good evening to all of you. So we are live on Unacademy NEET live daily बच्चा। Fluid mechanics पर बात होगी, capillary action पर बात होगी। कल हम लोगों ने एक्सेस प्रेशर पर बात किया है और आज हम कुछ अलग करने वाले हैं इस capillary action में। I tried to relate this capillary action with the biology little bit, ठीक है, थोड़ा सा मिक्स करेंगे बायोलॉजी और फिजिक्स को, देखते हैं आपको कितना सुहाता है। It is important, it is very very important बच्चा कि जो भी मेहनत यहां पर इस तरफ से की जाती है वो मेहनत आपको कितनी लुभाती है, वो आपको कितनी रास आती है, और वो दिखता है बच्चों आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स में। आठ घंटे की मेहनत के लिए जब आप अपना कीमती आठ वक्त आठ मिनट निकालकर जब आप प्यारे प्यारे शब्द लिखते हैं ब्यूटीफुल हार्ट्स के साथ, चॉकलेट्स के साथ, मजा ही आ जाता है पढ़कर, ठीक है। मैं कमेंट्स पर रिप्लाई नहीं करता, इसका मतलब ये नहीं कि मैं पढ़ता नहीं हूं, मैं हर एक कमेंट को इत्मीनान से पढ़ता हूं, ठीक है, और पढ़कर मैं मुस्कुराता भी हूं, सोचता हूं कि यार शायद इसीलिए मैंने दस से बारह घंटे इसके लिए मेहनत करी थी, ठीक है। चलिए तो before moving this amazing session, this I Mahendra Singh with more than eight years of teaching experience. I have been teaching physics from past eight years and produced lots of rank in medical as well as in J E E बच्चा। अब बारी आपकी है और उसके लिए आप Unacademy के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। एक बात हमेशा ध्यान रखना, early Unacademy is early unmatchable बच्चा, right. So hashtag NEET live daily के साथ खड़काते भी रहना, अपने दोस्तों के बीच में पहुंचाते भी रहना। टेलीग्राम का ये जो बेहतरीन ऐप है ये आपके फोन में जरूर होना चाहिए, इसके जरिए आप हम लोगों के साथ रूबरू हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। Tiny U R L dot com slash NEET live chat, इस यू आर एल को आप अपने फोन के ब्राउजर में एंटर करेंगे, आप हमारे साथ जुड़ पाएंगे। इस तरह का ग्रुप आपको नजर आएगा, इंपॉर्टेंट अपडेट से, काफी सारे नोटिफिकेशन से और कई सारी चीजें यहां पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। आज थोड़ी सी मैं स्पीड थोड़ी सी स्पीड अभी स्टार्टिंग में ज्यादा रख रहा हूं क्योंकि मुझे बहुत सारा कंटेंट आज जो है कवर करना बचा, right ji. And one more great thing for you guys, जैसे one nation one tax, similar to that, tiny U R L dot com slash NEET mobile, इस यू आर एल को जब आप अपने फोन के ब्राउजर में एंटर करेंगे, आपके प्री मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए जो रिक्वायर्ड सिलेबस है उसका कंप्लीट इंडेक्स आपको यहां पर मिल जाएगा। यूनिट वाइज आपको मिल जाएगा बच्चों, लेक्चर वाइज आपको मिल जाएगा, नोट्स भी एंड वीडियो लेक्चर्स भी। It is very helpful for you guys to revise the session, ठीक है। चलिए खड़काते रहे, आगे बढ़ते रहे। One more greatest news for you, जो आप सभी लोग जानते हैं, मैं हमेशा हर वीडियो में आपसे कहता हूं, Unacademy subscription, early Unacademy, early unmatchable, that is the funda बच्चों, जिसके जरिए आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। यहां पर कंट्री के टॉप एजुकेटर्स लाइव क्लासेस लेते हैं बच्चा, टेस्ट सीरीज एंड क्विजेस हैं, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन है, दहलीज से बाहर डाउट आपका जा नहीं सकता, ये यहां पर ये प्लेटफॉर्म आपको प्रॉमिस करता है बच्चा, राइट जी।
यहां पर इंडिविजुअल कोर्सेस हैं, बैच कोर्सेस हैं, बहुत सारी चीजें हैं। You can access any course as you want for your benefit, right ji. So Unacademy की कोर टीम आपके साथ अवेलेबल है आपके सपनों को पूरा करने के लिए। आपको इसके लिए बस करना यह रहेगा, फोन उठाइए फटाफट से, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में go to the plus section, select NEET category and then get subscription. उसके बाद में मल्टीपल ऑप्शंस हैं बच्चा, और उसमें जो गैंग है ट्वेंटी ट्वेंटी का, जिसको भी रिसेंटली नीट देना है, should go with three month subscription, ताकि आप चल रहे क्रैश कोर्स का बेनिफिट ले सके बच्चा। बहुत कम टाइम में बहुत इफेक्टिव चीजें आप यहां पर कर सकते हैं। The gang of twenty twenty one should go with one year subscription, इसके लिए भी we have started the course, right. And the gang of twenty twenty two बच्चा should go with the two two year subscription, twenty four month, using code M S live, जिससे आपको you will get not only ten percent discount but my personalised attention. बच्चा एक ही बात कहूंगा, फिजिक्स की जिम्मेदारी तुम मुझ पर छोड़ दो, ठीक है, बाकी सारी चीजें जो है देख लेंगे हम आगे चल के, राइट जी, बहुत बढ़िया। चलिए, hello Trupti, hello Tapojita, hello Sankat Mochan Kumar, क्या नाम है आपका, बढ़िया जी। Hello Ravindran, hello Bilal, hello Nancy, hello doctor Harsh, hello Alok, hello Tapojita, hello doctor Harsh, hello Srishti, hello Anusuiya, hello Sana. काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स आ गए, मेनी मोर yet to come. चलिए फटाफट आ जाइए बच्चा। <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया, राइट, आगे बढ़ते बच्चा। सो आज हम पढ़ने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया, capillary action. क्या कारण है कि जब हम पानी में कोई ट्यूब इंसर्ट करते हैं तो लेवल राइज करता है, क्या कारण है जब हम मरकरी में इंसर्ट करते हैं तो वो लेवल ड्रॉप करता है, राइट। capillary राइज और capillary फॉल के पीछे कारण क्या है, कैपिलरी अट्रैक्शन भी कहते हैं बच्चा इसको, और इसको capillary रिपल्शन भी कहते हैं। तो चलिए आगे चल के पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी बात, the secret in education lies in respecting the students. बच्चा जो मैं हमेशा कहता हूं कि आपकी जिम्मेवारी, ethically we are here for you guys. So the secret in education lies in respecting the uh, students. आपकी respect करना, आपके ideas की respect करना, आपके question की respect करना is our prime duty, और उसी के लिए हम यहां पर इस platform पर खड़े होते हैं, आपको guide करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So <clears throat> बहुत सारी चीजें आपको यहां पर आज देखने को मिलेगी कि जैसे यहां पर भी आपको नजर आ रहा है डिफरेंट ट्यूब्स are here बच्चा, और डिफरेंट डिफरेंट ट्यूब्स में you can feel that के सर हर एक ट्यूब में अलग अलग यहां पर level of liquid you can feel बच्चा। तो ये क्यों है, क्या कारण है इसके पीछे, ठीक है, वो आपको समझ में आएगा सर। जितना ज्यादा डायमीटर आप कम करते जा रहे हैं, the last tube has the least diameter, right. जैसे जैसे आप इस तरफ आएंगे बच्चा, डायमीटर इंक्रीज हो रहा है, so more is the diameter. Clear visualisation से फील कर लो, हमने पूरा सेटअप किसी लिक्विड में इंसर्ट किया, यहां पर लिक्विड बहुत कम राइज किया, इसमें थोड़ा ज्यादा, इसमें और ज्यादा, इसमें और ज्यादा, इसमें और ज्यादा, इसमें और ज्यादा, और लास्ट वाले में सबसे ज्यादा। तो एक बात तो क्लियर है यार, देखकर यह समझ में आता है सर कि जब भी कभी कोई capillarity जिसका डायमीटर बहुत कम होगा, अगर हम उसे किसी लिक्विड में इंसर्ट करेंगे तो उसमें लेवल राइज होगा। तो जितना कम डायमीटर होगा पानी का लेवल या लिक्विड का लेवल उतना ज्यादा रेज करेगा या उतना ज्यादा फॉल करेगा, डिपेंडिंग अपॉन किस तरह का लिक्विड वहां पर है, उसमें कोहेसिव फोर्सेस ज्यादा है या एडहेसिव फोर्सेस ज्यादा है, ये फंडा वहां पर होना चाहिए, राइट। चलिए किलर विजुअलाइजेशन एक और देख लीजिए। As we insert the tube over here, है ना, देखो यहां पर ये जो ऑयल है मान लीजिए, ठीक है, कलर वाइज अगर हम जाए तो ये ऑयल इसमें क्या कर गया बच्चा, रेज कर गया। तो क्लियर ये समझ में आया। आज हम कैलकुलेट करेंगे कि ये जो हाइट आपको यहां पर नजर आ रही है एच, ये कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए, what is the capillary actually? So a tube of very small diameter. Capillary का मतलब होता है बच्चा, capillary is the tube of very small diameter and when we insert the capillary in the water बच्चा, जब हम पानी के अंदर या किसी भी लिक्विड के अंदर, so the level of liquid either rise or fall depending upon the type of liquid बच्चा। वाटर है राइज करेगा, मरकरी है फॉल करेगा, कोहेसिव फोर्सेस अगर स्ट्रॉन्गर है फॉल करेगा, एडहेसिव फोर्सेस अगर स्ट्रॉन्गर है राइज करेगा बच्चा। आगे चल के हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं सारी चीजों को, ठीक है। सो this particular action जिससे ये पानी आपको ऊपर चढ़ता नजर आया, right, this particular phenomenon is known as capillary action. और इस ट्यूब को हम कहते हैं capillary. इस ट्यूब को हम क्या कहते हैं बच्चा, capillary कहते हैं, ठीक है। सो ये जो फिनोमिनन है, this phenomenon is capillarity या फिर capillary action, the level of liquid जो राइज करता है या फॉल करता है उसका फंडा, ठीक है। चलिए अब यहां पर जो मैं बात कर रहा था कि today I will join biology, है ना, मैं बायोलॉजी को मिक्स करने वाला हूं capillary एक्शंस के साथ, और वो कैसे, तो अब बात करते हैं बच्चा, राइट। तो हमने देख लिया, पहले कैलकुलेशन करने से पहले हम देखेंगे कि जो capillary action है वो कहां पर डे टू डे लाइफ में, क्या आप लोगों ने, हम लोगों ने हमारी लाइफ में कहीं पर capillary action को फील किया है? क्या हम बायोलॉजी में कुछ ऐसी चीजें पढ़ते हैं जहां पर capillary action होता है? क्या कुछ इस तरह के एनिमल्स हैं जो पानी पीने के लिए अपनी थ्रस्ट को रिमूव करने के लिए वो क्या करते हैं बच्चा, capillary action को यूज करते हैं। तो देखते हैं जरा क्या क्या चीजें यहां पर आ, हो सकती है। तो सबसे पहले some interesting facts about the capillary action बच्चा। The first recorded observation of the capillary action was by Leonardo da Vinci, ठीक है। सबसे पहले मिस्टर लियोनार्डो दा विंसी ने यहां पर capillary के बारे में सबसे पहले बात कही थी। फिर उसके बाद में इन सिक्सटीन सिक्सटी एक बहुत इंटरेस्टिंग आपको यहां पर न्यूज मिल रही है बच्चा आज, रॉबर्ट बॉयल, राइट, एक केमिस्ट है और इन्हें अभी भी capillary के बारे में कुछ शक था, है ना। तो इनको इस बात की भनक लगी कि इनको ऑब्जर्वेशन मिला गया, इनको बताया गया कि whenever a small diameter tube was dipped into water then the water would ascend to some height in the pipe। बच्चा बहुत छोटी डायमीटर का जब पाइप हो, अगर हम उसे पानी के अंदर इंसर्ट इंसर्ट करते हैं तो उस पानी का जो लेवल है वो पाइप में बढ़ता है। ये बताया गया, किसको बताया गया? रॉबर्ट बॉयल को। तो इनको यह बताया गया कि this is because of the pressure difference. किसकी वजह से बताया गया? This is because of pressure difference. लेकिन इनने कहा कि अगर ऐसा है, अगर प्रेशर डिफरेंस है, है ना, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, हम थोड़ा सा प्रूफ करके देखते हैं कि एक्चुअल में it is because of the pressure difference और because of something else. तो चेक किया गया, चेक क्या किया गया तो Boyle then reported and reported an experiment in which he dipped या परफॉर्म्ड, यहां पर रिपोर्टेड की बजाय परफॉर्म्ड आना चाहिए बच्चा, राइट। ही परफॉर्म्ड क्या बच्चा, तो एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया, performed an experiment which he dipped a capillary tube into the red wine and then he subjected to tube a partial vacuum. बच्चा क्या किया, इन्होंने ट्यूब ली और ट्यूब को रेड वाइन में डिप किया और एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम कर दिया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर वहां से हटा दिया और वहां वैक्यूम क्रिएट किया। प्रेशर डिफरेंस को वेरी करके देखा, he found that the vacuum had no observable influence on the height of the liquid in the capillary. So the behaviour of the liquid in the capillary tube was due to some phenomenon different from that which is observed और governed in the mercury barometers. Mercury barometers में अगर आप बात करेंगे बच्चा ध्यान से सुनना, मरकरी बैरोमीटर्स में जो मरकरी का लेवल राइज करता है that is because of pressure difference. अंदर का प्रेशर कम है, बाहर का प्रेशर ज्यादा है, तो बैलेंस करने के लिए मरकरी ऊपर चढ़ जाती है, ठीक है। सो बॉयल यहां पर कहते हैं कि अगर मैं ट्यूब में वैक्यूम भी क्रिएट करता हूं तब भी capillary राइज जितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर के साथ था उतना ही वैक्यूम के साथ है। इसका मतलब यह है कि the action of capillarity is not because of the pressure difference, it is because of something else, and that something else is represented by Mister Albert Einstein. आप जानते हो सर अल्बर्ट आइंस्टाइन का जो पहला पेपर था, the first paper Albert Einstein produced, और वो क्या था बच्चा? It because on the basis of right capillarity. वो किसके ऊपर था? capillarity के ऊपर था। किन्हें सौंपा गया था? वो था बच्चा एनालल डार फिजिक। ये उनके प्रोफेसर का नाम होगा, हमें उसमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बट मैंने इसलिए रख दिया ये। हाँ हाँ यार बहुत बढ़िया। मेरे पता नहीं सर्दी क्यों जा ही नहीं रही है, है ना, तो तुम लोगों की तरफ से मोहब्बत थोड़ी कम हो रही है, तो सर्दी जो है मेरे पास ठहरी हुई है, थोड़ी मोहब्बत बढ़ाओगे सर्दी जो है अपने आप गायब हो जाएगी। सो, ये एक इंटरेस्टिंग फैक्टर था अल्बर्ट आइंस्टाइन सर के बारे में, because of he knows mainly because of किसकी वजह से बच्चा, principle of relativity and everything every other thing, right. So special theory of relativity के कारण जाने जाते, E is equal to M C square के कारण जाने जाते, लेकिन इनका जो पहला पेपर इन्होंने जो पब्लिश किया था या जो सबमिट किया था वो था capillarity के ऊपर। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मुझे मिला तो मैंने रिलेट करके बता दिया, राइट। <clears throat> अब capillary action इन प्लांट्स, जो पौधे होते हैं उनकी जो रूट्स हैं जब वो सॉइल में होती है बच्चों, तो जो सॉइल की नमी होती है उस सॉइल की नमी को पौधे क्या करते हैं, capillary action के थ्रू, capillary action के थ्रू खींचते हैं एंड then फिर वो वाटर क्या करता है बच्चा, ऊपर जाता है लीव्स तक और लीव्स के बाद में फिर वो इवेपोरेट हो जाता है। तो एक ब्यूटीफुल यहां पर किलर विजुअलाइजेशन के थ्रू you can जज this system. Capillary action in plant. Plant को अगर पानी चाहिए तो कहां से लेते हैं, सॉइल से। सॉइल में कहां से, सॉइल की नमी से। और सॉइल में जो छोटे छोटे पोर्स होते हैं, छोटे छोटे जो छेद होते हैं बच्चा सॉइल में, मिट्टी में, those pores जिन्हें टेक्निकल टेक्निकल टर्म में वॉइड कहा जाता है, the pores in the technical term is known as voids बच्चा। तो जो वॉइड्स होते हैं वो बहुत uh, पतले होते हैं, बहुत छोटे होते हैं डायामीटर में, तो उन वॉइड में भी वाटर क्या करता है, capillary action करता है और वो capillary action करता हुआ पहुंचता है प्लांट की रूट के पास। प्लांट की रूट के पास क्या होते हैं, छोटे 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 पोर्स होते हैं, जैसे आप अपनी स्किन पर भी देख सकते हैं, ठीक है। If you feel on your skin तो you we all also have some of the pores बच्चा, और वो बहुत छोटे डायमीटर में capillary action परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां से ये प्लांट में तो बात हो गई, तो यहां पर सारी चीजें मैंने आपके लिए लिखी हुई है जो पढ़ने की जरूरत आपको है जब आपके पास नोट्स आएंगे, ठीक है। अब यहां से आगे चलते capillary action जो है वो एनिमल्स में कहां हो सकता है, इसको तुम देखो जरा, इसको तुम देखो और फिर मैं पूछूंगा ये कौन है, पता लगा सकते हो क्या ये कौन है? देखो ये पानी पी रहा है, है ना, और कैसे पानी पिया एक बार फिर से दिखा दूंगा। देखो देखो जरा, ये पानी पी रहा है, देखो यहां नजर आएगा गले में, है ना, you can feel that. और पानी पिया, ऐसे कैसे पानी पी लिया भाई साहब? कोई भी एनिमल अगर है without dipping the mouth inside the water body पानी कैसे पी रहा है? वो देखो पी रहा है, है ना। वाह जी वाह, ये है फिजिक्स विथ बायोलॉजी, ये है फिजिक्स विथ बायोलॉजी। क्या आप में से कोई भी मुझे इस रेप्टाइल का, जो यहां पर आपका आ, क्या कहना चाहिए, लिजार्ड फैमिली से जो एक एनिमल यहां पर मैंने लिया हुआ है, क्या आप में से कोई इसका नाम बता सकता है? वेरी फेमस है ना, सेल्फ डिफेंस के लिए जाने जाने वाला और ऑस्ट्रेलिया का one of the danger animal, Australia के डेजर्ट में पाया जाने वाला one of the danger animal है बच्चा ये, राइट जी। इसका नाम है, कर दे रिवील कि आप में से कोई बता रहा है? लिजार्ड, पता नहीं, राइट, डायनासोर नहीं है बच्चा, डायनासोर नहीं है, राइट। अब सबसे पहले तो यार, सबसे पहले तो एक बात यार, मजा आया कि नहीं आया? ये नई चीज आपको कैसी लगी? ठीक है, मैंने कहा यार आज कुछ थोड़ा सा अलग करते हैं, ठीक है, आज कुछ थोड़ा सा अलग करते हैं।
इस एनिमल का नाम है बच्चों थॉर्नी डेविल। क्या नाम है इसका? Thorny devil. आपको रटने की जरूरत नहीं है, याद करने की जरूरत नहीं है, बट ये जो थॉर्नी डेविल होता है, इसके जो पांव आप देख रहे हैं बच्चे, इसकी पूरी बॉडी पर स्पाइक्स है। इसके पूरी बॉडी पर क्या है बच्चा? स्पाइक्स है। और इस स्पा, इन स्पाइक्स में छोटे छोटे होल हैं, छोटे छोटे छेद हैं। तो ये क्या करता है, जो इसके हाथ पांव है ना, ये हाथ पांव को जाकर ऐसे वाटर बॉडी में डुबो देता है। जैसे ये बॉटल है, इस बॉटल को वाटर बॉडी में जाके डुबो दिया, छोटे छोटे छेद हैं, उस छेद में वाटर क्या करता है, capillary action के थ्रू एंटर करता है और वहां से फिर वो क्या करता है, वाटर को कंज्यूम करता है। आप देख पा रहे हैं जब ये यहां से बाहर निकलता है बच्चा, है ना, एरो के साथ भी दिखाया है, जब यहां से पानी पी के बाहर निकलेगा तो आपको उसके पांव जो है पानी के अंदर डिप नजर आएंगे। सो, इसका नाम है थॉर्नी डेविल। ये जो एनिमल है लिजार्ड फैमिली से आता है, रेप्टाइल की फैमिली से आता है, छिपकली का बड़ा भाई कह, छिपकली की जो है आप यहां पर फैमिली से कह सकते हैं, उसी का कोई रिश्तेदार होना चाहिए मेरे ख्याल से, है ना। बायोलॉजी में इसी तरह की लैंग्वेज आप पढ़ते हैं, है ना। खैर मेरा बहुत ज्यादा कोई लेना देना नहीं है, but that is the funda, ठीक है। लुकिंग डेंजरस, बहुत ज्यादा सेल्फ डिफेंसिव होता है, जबरदस्त अटैक करता है बच्चा, ये जबरदस्त अटैक करता है, ठीक है। जितना आपको खूखार नजर आ रहा है एक्चुअल में उतना खूखार है भी सही। थॉर्नी डेविल इसका नाम है। इसके बारे में सारी चीजें मैंने आपको यहां पर एक्सप्लेन करी है और जो मैंने आपको अभी पढ़ाया है वही सारी चीजें यहां पर मैंने आपको जो है एक्सप्लेन भी करी हुई है। देखो लिखा हुआ है, grooves on spikes of thorny devil lizard provide drinking water by drawing condensed dew to mouth by capillary action. The thorny devil, इसका एक और नाम है मोलोक होरिडस बच्चा, मोलोक होरिडस। इसके नाम रटने की जरूरत नहीं है, आपके लिए बहुत बेहतरीन मामला हो जाए। मान लो अगर फिजिक्स में एक ऐसा सवाल आ जाए कि the animal which uses the capillary action and so and so, वहां पर चार जानवर के नाम है, उसमें से एक थॉर्नी डेविल हो, कितना मजा आएगा, क्योंकि केवल तुमने पढ़ा है और किसी ने नहीं पढ़ा है। तुम्हारे लिए चार क्या हो जाएंगे बच्चा, नंबर हो जाएंगे पक्के और बाकी सबके हो जाएंगे गोल, राइट जी। चलिए बढ़िया बात है, अब आगे बढ़ते हैं। डे टू डे लाइफ में कहां पर ऑब्जर्व किया, छुपा लेता हूं जरा। ईंटों के साथ घर बने होते हैं। हम सभी लोगों के जब घर बनते हैं, कईयों का यह सपना होता है वो खुद बड़े होकर पैसा कमाकर, आप में से अभी जैसे कई सारे लोग यहां पर है बच्चा, and it's a great thing. जब भी मैं इस तरह की बात करता हूं गॉट इमोशनल उस वजह से। और हम जब अपना घर, है ना, क्योंकि यार जब कच्चा घर होता है, मिट्टी का घर होता है, तो सबका सपना होता है बड़ा होकर, बड़ा आदमी बनकर पैसा कमाकर अपना घर बनाएंगे। तो आपने किसी का घर बनते देखा होगा या अपना घर बनते देखा होगा, आपने ईंटों के साथ जरूर काम किया होगा, ब्रिक्स के साथ काम किया होगा। तो capillary के example from day to day life बच्चा, आप यहां पर देख सकते हैं मैंने अलग अलग तीन ब्रिक्स ली हैं।
है ना। और थोड़ा ध्यान से देखेंगे क्योंकि कलर यहां पर इनका ब्लैक है तो आपको ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए बच्चा। अगर आप यहां पर देखें तो ये जो इतना इतना पोर्शन है बच्चा, ये वेटेड नजर आ रहा है। If I put this bricks into the water, तो यहां पर क्या करेगा, पानी ऐसे धीरे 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 पोर्स में से होते हुए ऊपर चढ़ेगा बच्चों। यहां पर यहां तक इसमें पोर्स में ऊपर चढ़ चुका है, ठीक है, इतना वेट हो रखा है। और अगर आप इस एट में बात करोगे बच्चा तो आपको यहां तक नजर आएगा कि ये वेटेड है। That is the rise of water into the pores of bricks बच्चा, ये हमने डे टू डे लाइफ में देखा हुआ है। I think अब आप सभी लोगों तक पूरे क्लियर तरीके से पहुंच चुके हैं। ऑलराइट जी, बहुत बढ़िया, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेशंस कैसे करनी है अब उस पर आ जाते हैं, राइट। कि जैसे पानी के अंदर आपने छोटा स्मॉल डायमीटर ट्यूब जिसको capillary कहते हैं, we have dipped into the water, H का वैल्यू पूछ रहा है कितना होगा, ठीक है। कैलकुलेशन बहुत आसान है, तो यहां पर हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे आप इसको थोड़ा सा देख लीजिए। वैसे तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, तो यहां पर अगर आप बात करेंगे बच्चा तो एक कोएफिशिएंट ऑफ सरफेस टेंशन होगा which is acting like this. और यहां पर अगर मैं इस एंगल की बात करूं तो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट जिसको हम थीटा कहते हैं बच्चा, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट पानी के साथ जो बनता है, ठीक है, आप लोगों को कल के लेक्चर में डिटेल पढ़ाया हुआ है। तो ये जो आपकी ट्यूब है ये कैसी है, ये ट्यूब है बच्चा हॉरिजॉन्टल। ये ट्यूब कैसी है, हॉरिजॉन्टल है। और अगर हॉरिजॉन्टल है तो ये जो सरफेस टेंशन का कोएफिशिएंट टी है बच्चे, इसके दो कंपोनेंट्स यहां पर ब्रेक होंगे। और जब दो कंपोनेंट ब्रेक होंगे तो एक कंपोनेंट बनेगा सर इस तरफ, जिसको हम लिखेंगे सर ऊपर की तरफ टी कॉस थीटा, इसका भी एक कंपोनेंट बनेगा बच्चा ऊपर की तरफ टी कॉस थीटा, इस तरफ बनेगा सर आपका ये टी साइन थीटा, ठीक है, और इस तरफ बनेगा बच्चा ये वाला आपका टी साइन थीटा। आप सुनना मेरी बात को ध्यान से, जो सरफेस टेंशन फोर्स है, जो फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन है वो कहां लगता है? फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन लगता है सरकमफेरेंस पर या अलोंग the length लगता है बच्चों। तो यहां पर जब आप ऐसे ऊपर से देखोगे तो ये पानी किसके अंदर है, एक राउंड ट्यूब के अंदर है। तो ये जो आपको यहां पर मेनिस्कस नजर आ रहा है, if you see this meniscus from the top, तो टॉप से देखने पर आपको इस तरह से नजर आएगा। Can you please see like that? अगर आप यहां पर देखेंगे तो ऐसा नजर आएगा जिसके हर एक पॉइंट पर आप यहां पर फिल करेंगे सर इस तरह से T cos theta is acting. क्या हो रहा है बच्चा? T cos theta is acting like that. यहां पर T cos theta is acting like that, ठीक है। ये एक सरकमफेरेंस है जिस पर टी कॉस थीटा एक्ट कर रहा है। किस पर एक्ट कर रहा है? तो आप बोलेंगे सर टू पाई are पर एक्ट कर रहा है। तो ये जब ऊपर चढ़ रहा है, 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 सर्टेन हाइट पर पहुंचा। जब ये एच हाइट पर पहुंचा, ऐसा क्या हुआ होगा कि ये जो लेवल ऑफ वाटर राइज कर रहा था ये अचानक राइज करना बंद कर गया, ठीक है।
है ना जी। ये अचानक से लेवल राइज करना बंद कर क्यों देता है? क्योंकि जो ऊपर लगने वाला फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन है बच्चा, जो ऊपर लगने वाला फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन है जिसकी वैल्यू T into में कॉस थीटा और इंटू में जब आप यहां पर टू पाई are लिखेंगे बच्चा, ये जो फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन है ये किसी न किसी फोर्स से बैलेंस हो जाएगा। और वो कौन सा फोर्स होगा बच्चा? तो आप यहां पर लिखेंगे सर वो फोर्स होगा self weight of this liquid बच्चा। वो क्या हो जाएगा sir? Self weight of this liquid. तो लेवल तब तक बढ़ता रहेगा, इसके ट्यूब के अंदर लेवल तब तक बढ़ता रहेगा जब तक कि ये सेल्फ वेट उसको बैलेंस ना कर दे बच्चा। तो कुल मिलाकर हम क्या लिखेंगे कैलकुलेशन करने के लिए, sir force of surface tension should be equals to m g. फंडे को सुनना ध्यान से, ठीक है। So force of surface tension को लिखेंगे sir this is T cos theta into में ये हो जाएगा सर आपका टू पाई are circumference. M की जगह क्या लिखेंगे सर? मास। मास को लिखा जा सकता है सर डेंसिटी इंटू में वॉल्यूम और ये हो जाएगा ग्रेविटी। सुनना ध्यान से, क्या लिखूंगा मैं इसको? डेंसिटी इंटू में volume, this is the mass. फंडा हम जानते हैं ना sir, density is equal to mass per unit volume. तो अगर मुझे मास लिखना हो तो मैं लिखूंगा सर डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। मैं लिख भी देता हूं यहां पर साइड में, so I can write density is equal to mass per unit volume. समझना बच्चा, फंडा बहुत सिंपल सा मेथोडोलॉजी बता रहा हूं, बिल्कुल भी टफ नहीं करेंगे हम चीजों को, राइट। चलिए, सो ये हो जाएगा सर आपके लिए टी कॉस थीटा, ये हो जाएगा सर आपका two pi r as it is, density as it is. Volume को मैं लिखूंगा बच्चों क्रॉस सेक्शनल एरिया, वॉल्यूम को मैं लिखूंगा बच्चा क्रॉस सेक्शनल एरिया, और यहां पर मैं लिखूंगा सर वो होगा पाई आर स्क्वायर इंटू में हाइट एच इंटू में लिखेंगे जी। भाई कितना वॉल्यूम? तो आप बोलेंगे सर वॉल्यूम उतना ही जितना इस मरकरी में, सॉरी मतलब जितना जो है इस ट्यूब में एक्स्ट्रा चढ़ गया। और इस ट्यूब में एक्स्ट्रा कितना चढ़ा बच्चा? इस ट्यूब में एक्स्ट्रा चढ़ेगा यहां पर इस ट्यूब का क्रॉस सेक्शनल एरिया इंटू में यहां का हाइट। तो क्रॉस सेक्शनल एरिया इंटू में height will be what? Will become the volume of water, and volume of water multiply by density of water, या जो भी लिक्विड आप यहां पर कैलकुलेशन में कंसीडर कर रहे हैं उस लिक्विड का डेंसिटी, तो वो बन जाएगा पूरा मास बच्चा। जो जो कैंसिल आउट हो रहा है कैंसिल आउट करो, पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा बच्चा। और यहां पर इसको इसको भी कैपिटल आर नहीं यार स्मॉल are लिखते हैं, अदरवाइज नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा सर, this is आपका स्मॉल are, यहां पर भी आपका स्मॉल are, यहां पर भी स्मॉल are, तो एक स्मॉल are से एक स्मॉल are भी कैंसिल आउट हो रहा है। तो सॉल्यूशन करने पर h का वैल्यू आपको पता चलेगा बच्चा टू टी, this is आपका cos of theta and whole divided by sir this is rho g और ये स्मॉल are है आपका, this is आपका टू टी कॉस थीटा और नीचे हो जाएगा sir rho g small r. Everyone understood, yes और नो?
Right, बढ़िया बात है जी, समझ में आ गई सब लोगों को, ठीक है। तो फंडा क्या है सर? फंडा है force of surface tension should balance with the self weight. Force of surface tension will balance with the self weight बच्चा। इसका एक और मेथोडोलॉजी है एक्सेस प्रेशर को इक्वेट कर देना वाला, ठीक है, लेकिन उससे जो है फिर बच्चे को ऐसा लगता है कि action of capillarity because of the pressure difference, तो that is why उस मेथड को मैं थोड़ा सा प्रेफर नहीं करता, ठीक है। So H is equal to two T cos theta divided by rho g R. अब आप यहां पर देखते हैं तो सर जो हमने capillary राइज का फॉर्मूला देखा है वही capillary फॉल का फॉर्मूला भी होगा। जो राइज का फॉर्मूला आया वही capillary किसका होगा बच्चा? फॉल का फॉर्मूला भी होगा। Rise because of the force of adhesions, यहां पर वाटर के केस में राइज हो रहा है because जो फोर्स ऑफ एडहेशन है बच्चा, जो फोर्स ऑफ एडहेशन है वो ज्यादा है as compare to force of cohesion. आप ऐसा समझो कि जो पानी है ना, जो वाटर है वो ग्लास के कारण अट्रैक्ट हो रहा है, तो ग्लास के मॉलिक्यूल पानी को ऊपर खींच रहे हैं। फोर्स ऑफ एडहेशन के चलते ग्लास के मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, पानी को ऐसे ऊपर खींचेंगे और पानी ऊपर चढ़ जाएगा। लेकिन मरकरी के केस में एग्जैक्टली उलट होगा इसका, ठीक है। तो देखते हैं जरा मरकरी के केस में, when you insert the tube in case of mercury it falls down. Why this is so? Because in case of mercury force of cohesion जो है बच्चा is more than force of adhesion, ठीक है। So जो force of cohesion ज्यादा है तो यहां पर सारे molecules attract होके नीचे आते हैं instead of, मतलब वो ग्लास से, ग्लास वाला सरफेस, मान लीजिए अगर ये ट्यूब किसकी बच्चा, ग्लास की, ये किससे बनी हुई है, सपोज ये बनी हुई है ग्लास की, तो मरकरी को ना, मरकरी कहती मुझे ग्लास पसंद नहीं आया, मरकरी क्या कहेगी बच्चा, मरकरी की क्लास, मरकरी यहां पर कहती है कि मुझे ग्लास पसंद नहीं आया, तो वो ग्लास से दूर जाती है और वो नीचे सेटल होने लगती है बच्चा, ठीक है। So that is the simple सा फंडा। लेकिन अगर कैलकुलेशन आप यहां पर भी करेंगे एच के लिए तो कैलकुलेशन is similar बच्चा, और वो वही हो जाएगी सर आपका H is equal to two T cos of theta whole divided by, आप यहां पर बोलेंगे सर रो जी, और वो क्या होगा, तो आप यहां पर बोलेंगे सर रो जी आपका होगा sir small r. Are you getting my point और नॉट? जहां पर ये स्मॉल are क्या है, तो रेडियस ऑफ capillary है बच्चा, स्मॉल are क्या होगा, रेडियस ऑफ capillary होगा। एक बात ध्यान से सुनिएगा, ये रेडियस ऑफ capillary है, लेकिन यहां पर अगर एक सर्कल आप बनाते हैं बच्चा इसके मेनिस्कस के साथ, तो आपको मिलेगा कि सर ये वाला कैपिटल आर होगा और ये वाले आपके पास क्या है सर, स्मॉल are है। तो इन दोनों का जब आप रिलेशन बनाते हैं बच्चा, है ना, तो you can write sir small r is equal to capital R into में कॉस ऑफ थीटा। क्या हो जाएगा बच्चा, small r is equal to capital R into में कॉस ऑफ थीटा। एंगल मैं आपको यहां पर बनाकर दिखा देता हूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। This is the angle बच्चा, राइट। इस एंगल के लिए आप यहां पर देख सकते हैं sir, for this angle theta, मरकरी के केस में बात कर रहे हो ना, तो मरकरी के केस में आपको ये वाला एंगल कंसीडर करना पड़ेगा, this angle will be theta. अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल नाइंटी माइनस थीटा होगा, तो ये बचा हुआ एंगल क्या हो जाएगा, theta. So for this angle theta आपको लिखना पड़ेगा सर कि आर और कैपिटल आर में ये रिलेशन होगा, जहां पर कैपिटल आर क्या है, कैपिटल आर है बच्चा radius of curvature, radius of curvature किसका, तो आप बोलेंगे sir radius of curvature of meniscus. ये बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है जिससे आपको परेशान नहीं होना है, समझने की कोशिश करना है, ध्यान से देखिएगा, राइट जी। चलिए, तो ये बात समझ में आया? हाँ बढ़िया है, बढ़िया है। क्या चल क्या रहा है इधर, इधर क्या चल रहा है जी? आ? कुछ तो चल रहा है, चलो बहुत बढ़िया। तो the funda is, फंडा बहुत सिंपल है। आर को हम कहेंगे बच्चा रेडियस ऑफ कर्वेचर, किसका, मेनिस्कस का। मेनिस्कस का मतलब क्या है, ये यहां पर जो आपको इस तरह से नजर आ रहा है ना curvilinear portion, this is known as बच्चा मेनिस्कस। और इस मेनिस्कस का जब आप एक कंप्लीट सर्कल बनाएंगे, पार्ट ऑफ मेनिस्कस को जब आप सर्कल कंप्लीट बनाएंगे बच्चा, तो उसकी आपको एक रेडियस मिलेगी बच्चा आर। उस स्मॉल are और कैपिटल आर का रिलेशन है। तो यहां पर आपको एक फंडा मिलता है सर कि अगर आप और करके लिखेंगे तो you can write one very interesting factor, that is आपका टू टी, ये हो जाएगा सर आपका cos of theta divided by आप लिखेंगे सर रो जी, और यहां पर आप लिखेंगे सर आपका r cos theta, cos theta cos theta cancel, तो that comes out to be two T divided by this is आपका रो जी कैपिटल आर। जहां पर कैपिटल आर क्या है, तो कैपिटल आर आपका radius of curvature of the meniscus. बच्चा ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना, इस पर बेस्ड सवाल अभी हम आगे चल के करते हैं, ठीक है, राइट, बहुत बढ़िया है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते तो एक प्यारा सा सवाल पहले देख लेते फिर आगे बढ़ेंगे, राइट। फॉर्मूला याद है, फॉर्मूला याद है, फॉर्मूला याद होगा, सवाल आसान तरीके से बनेगा। And the very first question is the correct curve between the height और depression h of liquid in a capillary tube and its radius is. Capillary tube और रेडियस के बीच में पूछ रहा है कर्व। आप सारे लोग इसका आंसर मुझे करके बताएंगे फटाफट। Come on come on come on come on come on fast, बताओ आसान लगा नहीं लगा capillary action, और आज फिजिक्स में बायोलॉजी का मिक्सचर कैसा लगा? किसी को एल्यूमिनियम क्लियर होता है, किसी को प्लेटिनम क्लियर होता है, किसी को डायमंड क्लियर होता है।
बहुत बढ़िया, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग, चलते रहो भैया, चलते रहो आगे। बी पक्का कर दे लॉक। तो जनता कह रही है सर कि इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी, आप इसे लॉक कर दीजिए। चलिए आपके कहने पर मैंने लॉक कर दिया, ठीक है। It's very simple सा फंडा दैट कि सर जो आपका एच होता है वो होता है आपका two T cos of theta divided by क्या होता है सर, तो आप यहां पर बोलते हैं sir rho g small r, जहां पर स्मॉल are क्या होता है sir, small r is the radius of capillary tube. So H is inversely proportional with the R, keeping all the other things are constant। बच्चा वैसे भी कांस्टेंट होनी चाहिए क्योंकि वाटर अगर होगा तो थीटा कांस्टेंट हो गया, T की अगर हम बात करें तो लिक्विड पर डिपेंड करता वो भी कांस्टेंट हो गया, रो लिक्विड डिपेंडेंट है कांस्टेंट हो गया, G भी कांस्टेंट हो गया, तो it's inversely proportional with the R बच्चा। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनना चाहिए, तो करेक्ट ऑप्शन is आपका कौन सा होगा यहां पर आ, हो जाएगा ऑप्शन बी बच्चा। अगर कैपिटल आर के साथ पूछा जाता तब भी रिलेशन सेम होता। अगर कैपिटल आर के साथ पूछा जाता बच्चा, अगर हम यहां पर बात करें वेरिएशन ऑफ the height और फॉल, है ना, राइज और fall of the capillary action with the radius of curvature of the meniscus बच्चा, तब भी आप यहां पर जानते हैं कि sir h is equal to कितना होता है, two T divided by rho g capital R, जहां पर आप बोलेंगे तो h भी कैसा होगा बच्चा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू are होगा। मतलब more is the height less will be the radius of curvature, meniscus छोटा होगा और less will be the height more will be the radius of curvature. अब इस पर बेस्ड एक और सवाल आपको आगे कराता हूं लेकिन अलग तरीके से, ठीक है। चलिए आ जाइए जरा यहां पर। सो, अब यहां पर देखिए जरा, अगर मेरे पास एक capillary tube है, मेरे पास एक capillary tube है, उसमें पानी का लेवल राइज करना चाहिए एच के बराबर, मान लिया मैंने कितना राइज करना चाहिए एच के बराबर, लेकिन यह भी तो संभव है कि जो ट्यूब में डिप करूं उस ट्यूब का हाइट इनफ नहीं हो, सफिशिएंट नहीं हो। हो सकता है मुझे दस सेंटीमीटर राइज कैलकुलेशन दिखा रही है, कैलकुलेशन दिखा रही है पानी का लेवल कितना चढ़ाना चाहिए दस सेंटीमीटर, लेकिन तुम्हारे पास अवेलेबल ट्यूब कितनी है पांच सेंटीमीटर की या सात सेंटीमीटर की, आठ सेंटीमीटर की, दस सेंटीमीटर से थोड़ी कम की है। अब सुनना बात को बहुत ध्यान से, बहुत इत्मीनान से और बहुत मजेदार तरीके से, राइट। तो मैंने यहां पर क्या कहा, capillary action with a capillary of insufficient height. हमारे पास यहां पर h prime है and it is well known that कि sir h prime is lesser than h बच्चा, मतलब जितना h चाहिए उतना अवेलेबल नहीं है। क्या होगा, तो एक बहुत सिंपल सा फंडा, h is equal to क्या होता है बच्चा, h is equal to होता है sir two T cos of theta divided by, आप यहां पर बोलेंगे सर रो जी आर।
क्या बदल रहे हो? You are decreasing the value of h बच्चा, you are decreasing the value of h. Two T rho G R, ये कुछ नहीं बदल रहा, ये सारा मसाला क्या है बच्चा? कांस्टेंट है। This complete masala is constant. तो अगर आप h को कम कर रहे हो तो कॉस ऑफ थीटा को कम होना पड़ेगा बच्चा, कॉस ऑफ थीटा को कम होना पड़ेगा, और कॉस थीटा का कम होना मतलब थीटा को बढ़ना पड़ेगा। अब यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, मैं डायग्राम बनाकर दिखा देता हूं। तो यहां पर अगर वर्टिकल के साथ देखेंगे थीटा ऐसा बना, लेकिन अगर आप यहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर के साथ थीटा देखेंगे बच्चा, you can feel that in the two diagram, in the two diagram you can relate that कि सर कॉस थीटा अगर कम होना चाहिए तो थीटा बढ़ना चाहिए, क्योंकि जीरो से नाइंटी की तरफ कॉस थीटा का वैल्यू कम होता है, जीरो से नाइंटी की तरफ कॉस थीटा का वैल्यू कम होता है। भाई साहब थोड़ी सी गणित की बात कर रहा हूं, थोड़ी सी मैथमेटिक की बात कर रहा हूं, अगर वो समझ में आ रही है मतलब सब कुछ समझ में आ रहा है। So if h is decreasing, cos theta will decrease, and to decrease the cos theta, theta should increase. What does it mean? It mean कि यहां पर जो सर्कल बनेगा, यहां पर जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो छोटा होगा, और यहां पर जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो बड़ा होगा। <clears throat> अब इसका एक और फंडा है, इसका एक और फंडा है, और we know that another methodology, another methodology बच्चा हम यहां पर लिखेंगे सर we know that कि sir h is also written as two T divided by rho g और ये कैपिटल आर। कैपिटल आर क्या होता है बच्चा? कैपिटल आर होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। मतलब आप क्या लिखेंगे? मतलब आप लिखेंगे बच्चा कि सर जो आपका h into में r है वो कांस्टेंट होना चाहिए। बोलो हाँ या ना? h into में r बच्चा कांस्टेंट होना चाहिए कि नहीं? क्योंकि ये पूरा मसाला कांस्टेंट है। Two T divided by rho g, ये पूरा मसाला कांस्टेंट है, तो h into में r constant होना चाहिए। तो अगर h into में r constant होना चाहिए तो अब अगर आप यहां पर h prime को कम करोगे तो आपका जो r prime है वो ज्यादा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सर्कल बड़ा बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? सर्कल अगर बड़ा बनना चाहिए तो यहां पर थीटा का वैल्यू बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए? फॉर श्योर बढ़ना चाहिए। सो, यहां पर एक बात दिमाग में आती है बच्चे के जो हमेशा क्वेश्चन करता है, वो क्वेश्चन क्या है <coughs> है ना, वो क्वेश्चन क्या है? <clears throat> Question यहां पर यह है बच्चा कि सर अगर आपने capillarity इंसर्ट करी अगर लिक्विड के अंदर और हाइट अगर सफिशिएंट नहीं है तो जो लिक्विड है वो ओवरफ्लो करना चाहिए। तो अपने भेजे में इस बात को लॉक कर लीजिए, ओवरफ्लो नहीं होगा क्योंकि मेनिस्कस अपने आप को एडजस्ट कर लेता है और वहां पर फोर्सेस बैलेंस हो जाते हैं। मेनिस्कस अपने आप को बैलेंस करता है और वहां पर मेनिस्कस अपने आप को एडजस्ट करता है और फोर्सेस बैलेंस हो जाते हैं। So there will be no overflow.
जो मैंने आपको पढ़ाया है वो सारी चीजें यहां पर इस स्लाइड पर भी एक्सप्लेन करी हुई है बच्चा, लिखी हुई है। एक और चीज, ये फॉर्मूले से इस फॉर्मूले में जो हमारा जंप हुआ है, this is because small r is equal to capital R cos theta. तो जैसे ही हम इसको पुट करेंगे will get this result. So H और आर जब आपस में कांस्टेंट होता है, हैंड रिटन नोट्स के साथ आपको मिल जाएगा। So there will not be any overflow, इस बात को ध्यान रखना अगर आप क्वेश्चन बहुत अच्छे से करना चाहते हैं, ठीक है जी, बहुत बढ़िया, right, amazing amazing Ujjwal, right. चलो राइट, यहां पर देखो जरा, an open capillary tube is lowered in a vessel with mercury. Mercury है भैया वेसल वेसल के अंदर। The difference between the levels of the mercury in the vessel and in the capillary tube is delta H is equals to this बच्चों, मतलब यहां आपको capillary फॉल का वैल्यू दे दिया गया, capillary फॉल का वैल्यू आपको दे दिया गया है। capillary फॉल जिसको हम H से रिप्रेजेंट करते हैं, यहां पर उसने डेल्टा H कहा है, उसकी वैल्यू चार पॉइंट छह एम एम आपको दी हुई है। What is the radius of curvature of the mercury right meniscus in the capillary tube? Surface tension of the mercury is four point four six Newton per meter. Density of the mercury is this. यार बहुत आसान सा सवाल है। रेडियस ऑफ मेनिस्कस पूछा है, क्या पूछा है बच्चा? रेडियस ऑफ मेनिस्कस आपसे पूछा, ठीक है। अगर आपने रेडियस ऑफ मेनिस्कस पूछा है, राइट जी, तो यहां पर आप क्या लिखेंगे कि सर h का जो वैल्यू होता है, h का जो वैल्यू होता है that is, यहां पर आप लिखेंगे सर टू टी, बेसिकली क्या होना चाहिए सर, this is आपका टू टी डिवाइडेड बाय, आप लिखेंगे सर रो जी और कैपिटल आर। जहां पर मैं कैपिटल आर को क्या कहूंगा सर, जहां पर मैं कैपिटल आर को कहूंगा रेडियस ऑफ कर्वेचर। ये क्या होगा बच्चा, this is my radius of curvature, this is the radius of curvature. और इस आर का वैल्यू आपको पूछा है तो आप यहां पर लिखेंगे sir R is equal to this is आपका टू टी, नीचे डेंसिटी ग्रेविटी, और ये हो जाएगा सर आपको एच। सब तो दिया हुआ है यार, सरफेस टेंशन दिया हुआ है, डेंसिटी ऑफ the mercury आपको दिया हुआ है, जी आपको पता है, एच आपको दिया हुआ है, आर का वैल्यू कैलकुलेट नहीं हो जाएगा क्या? तो आर का वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगा, put the value in the formula and get the result बच्चा। ऑप्शन बी आपको यहां पर मिल जाएगा बहुत आसानी से। एवरीवन राइट, बहुत बढ़िया, amazing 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 Shivendra, amazing Soni, amazing Tasneem, Bushra, Rishikesh, बहुत बढ़िया, राइट। कल्याणी आपका भी आंसर बिल्कुल सही है, अनुपम आपका भी आंसर बिल्कुल सही है, Kapil you also give the good answer, right, amazing amazing. चलिए <clears throat> चलो बढ़िया है।
Right, the next one, the next one is what बच्चा? The excess pressure inside the first soap bubble is three times that the inside second bubble. एक बबल है आपके पास सोप बबल, उसके अंदर का जो एक्सेस प्रेशर है दूसरे बबल के एक्सेस प्रेशर का तीन गुना ज्यादा है। मतलब एक बबल छोटा होना चाहिए और एक बबल बड़ा होना चाहिए, because excess pressure का फंडा, जब भी कभी कोई क्वेश्चन फिजिक्स में पढ़ो ना तो लैंग्वेज से रिलेटेड जो बात आपको आ जाए उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट दिमाग में घूमने लगने चाहिए। तो we have studied about the excess pressure for the bubble बच्चा, और उसके बारे में हमने पढ़ा था फोर्टी डिवाइडेड बाय are, ये आपको यहां पर पता है, ठीक है। सो आपको यहां पर delta P one is equal to forty divided by R one, और आप यहां पर लिखेंगे sir delta P two is equal to this is आपका फोर्टी डिवाइडेड बाय आप यहां पर लिखेंगे बच्चा are to. और क्वेश्चन में कंडीशन गिवन है कि delta P one is three times of delta P two, then the पूछा है then the ratio of volumes of the first and the second bubbles is. दिमाग एकदम चकराता है, दिमाग एकदम चकराता है कि ये पूछ क्या लिया है ना, <coughs> ना दिमाग एकदम यहां पर चकराता है कि पूछ क्या लिया। तो बहुत आसान सी बात है यार भाई, आपको तो एक ही बात पता है, अगर कभी भी आप में से कोई बच्चा अगर ऐसा सोचता है कि सर फिजिक्स में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं, फॉर्मूलाज हमें याद है, सारी चीजें हमें क्लियर है, बट जब हम क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी आती है, जब हम प्रोसीड करते हैं तो चीजें बड़ी नुकसानदायक हो जाती हैं, हम ठीक से नहीं कर पाते, काफी सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, है ना। तो मैं कहता हूं यार, जो आपसे पूछ, क्या आपको इतना समझ में आता है कि पूछा क्या है? पूछा है volume of bubble one divided by volume of bubble two. Bubble का जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है बच्चा? स्फेरिकल है, तो फोर बाई थ्री, आप या four by three pi R cube लिखेंगे बच्चा, और इसे भी लिखेंगे बच्चा four by three pi R two का क्यूब। यार मेरे ख्याल से इतना अगर आपने कर लिया ना तो फिर कोई क्वेश्चन आपको परेशान करेगा नहीं। So V one divided by V two की अगर आप बात करेंगे that comes out to be बच्चा R one divided by R two का होल क्यूब। अब आपको आर वन और are to का रेशियो अगर पता चल जाए, if you have the ratio of R one to R two, तो आपको बहुत आसानी से रिलेशन पता चल जाएगा वॉल्यूम का, right. Many of you are giving the correct answer, yes, good job Nancy, good job Shakib, right. Sarita का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, राइट जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। शाकिब का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, और बिलाल का भी आंसर परफेक्ट है, मोहम्मद तालिब का आंसर करेक्ट है, करिश्मा का आंसर करेक्ट है, यश वर्मा का आंसर करेक्ट है, Mukul is giving the correct answer, Tapozida का करेक्ट आंसर है। धमाकेदार, क्या बात है बच्चों, इतने सारे बच्चे यहां पर हैं, everyone is giving the correct answer. What does it mean? शिद्दत से मेहनत हो रही है और चाहिए साहब वो जो सफेद कोट आपको सामने नजर आ रहा है वो चाहिए, चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। So the condition is given, question का कंडीशन मेंशन कर दीजिए बस, that's it. Delta P one is equal to three times of delta P two, ये कहा गया है। ये हो जाएगा sir four T divided by R one is equal to three into में ये हो जाएगा बच्चा आपका four T divided by R two, four T four T gets cancel.
So R one divided by R two का ratio comes out to be one by three. Put करो यहां पर, पुट करोगे सर वन बाय थ्री का power three comes out to be one divided by twenty seven. Option C is matching perfectly and moving ahead बच्चा, राइट जी, मजा आ गया जी, मजा आ गया, राइट, बहुत बढ़िया। चलिए, तो हैंड रिटन सॉल्यूशंस आपके लिए अवेलेबल है, घर जाकर क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अब यह सवाल है, देखकर इतना बड़ा लग रहा है, ठीक है, लेकिन अब आप यहां पर क्वेश्चन जो है चेक करिएगा और समझिएगा कि क्या कहानी कहना चाहता है। When a capillary tube is dipped in water, water rises up to eight centimeter. बढ़िया बात है, ठीक है। क्या करता है बच्चा, अगर आप, अच्छा मैं एक काम करता हूं, टाइमर देता हूं यार, एक मिनट का मैं वक्त देता हूं आपको, एक मिनट का मैं वक्त देता हूं, काउंट डाउन है ना, ये हो गया चालू, एक मिनट का वक्त। When a capillary tube is dipped in water, water rises up to eight centimeter in the tube. What happens when the tube is pushed down such that the end is only five centimeter above outside the water level? Okay, insufficient height की बात कर रहा है बच्चा। The radius of meniscus increases and therefore water does not overflow. The radius of the meniscus decreases and the does not overflow. The water forms a droplet on top of the tube but does not overflow. The water starts overflowing. चलिए, come on, फटाफट से करके बताइए। A, perfect, perfect, perfect. Good job, good job Dhanika, good job Yash, good job Ashutosh, good job Pushki, right, everyone is giving the correct answer. हालांकि हम ये डिस्कस कर चुके हैं बच्चा, so correct answer is option A बच्चा, right ji. What is the concept? The concept is very simple sir, H into में R is equals to constant, ये फंडा है, H equals to R into में कांस्टेंट। जब आपने यहां पर बोला कि आठ सेंटीमीटर तो राइज होगा, मतलब कम से कम ट्यूब जो आपको ऊपर चाहिए सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए, मेनिस्कस के सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए वो कम से कम आठ सेंटीमीटर, लेकिन अवेलेबल कितने बच्चों, केवल और केवल पांच सेंटीमीटर। तो आपको लिखना पड़ेगा sir H R is equal to constant, तो अगर आपका H prime is lesser than H तो आपका आर प्राइम ज्यादा होना चाहिए आर के लिए बच्चा। So the radius of meniscus increases and therefore the water does not overflow. Simple सा फंडा है जो हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस कर लिया, right ji. Ten second maximum to discuss this, right. वही सारा फंडा मैंने आपको यहां पर डायग्राम बनाकर एक्सप्लेन किया हुआ है, जो हमने थोड़ी देर पहले अभी डिस्कशन किया, वही सारी चीजें यहां पर अवेलेबल है, एक बार जाकर रिलेट कर लेना। एक अंतिम क्वेश्चन करते हैं, फिर आपसे इजाजत लेंगे बच्चा।
A soap bubble of radius R is surrounded by another soap bubble of radius two R, है ना। इसकी रेडियस कितनी है बच्चा? यहां पर देखिए जरा डायग्राम बनाया हुआ, इसकी रेडियस r है और इसकी रेडियस आपको यहां पर दी हुई टू are है। बढ़िया बात है। Take the surface tension is S, then the pressure inside the smaller soap bubble in excess of the atmospheric pressure will be atmospheric pressure. अब ध्यान से सुनना, कुछ चीजें मैं यहां पर लिख के बता देता हूं एंड फिर आप मूव ऑन करना। अगर ये बबल वन है, इसका प्रेशर पी वन बोल दो, इसका प्रेशर पी टू बोल दो और आउटसाइड प्रेशर पी नोट बोल दो। कम ऑन, हिंट मैंने दे दिया है, सॉल्यूशन आपका चाहिए आपकी तरफ से, राइट। अमय गोखले, तो मैं कैसे भूल सकता हूं दोस्त? Come on, happy to see you here. Come on, come on, come on, come on, come on guys. C is answer. Pushki का आ चुका है, पुष्की तुष्की, C is the answer. Yes, Sana, Sana का आंसर करेक्ट है। Ashutosh, Rishikesh, Anupam, Dhanika, Shivendra, come on, सही है यार। काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स जो है करेक्ट आंसर दिए जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, अमेजिंग, राइट। चलिए परफेक्ट। सो बच्चा बड़ा आसान सा फंडा था। देखो यार, अगर आप यहां पर देखिए बबल वन के लिए, किसके लिए लिखेंगे बच्चा? फोर। यहां पर आप लिखेंगे sir for bubble number one. अगर आप यहां पर बबल नंबर वन के लिए बात करेंगे तो एक्सेस प्रेशर आप लिखेंगे sir P one minus P two. Pressure towards the concave side is always more बच्चा। तो ये जो कॉन्केव साइड है इसकी तरफ जो प्रेशर है पी वन, वो इस पी टू के कंपैरिजन में ज्यादा होगा। So P one minus P two is equals to, bubble है इसलिए लिखना पड़ेगा sir four S divided by उसका radius of curvature R. Similar to that आप यहां पर लिखेंगे सर किसके लिए फॉर बबल नंबर टू, किसके लिए लिखेंगे बच्चा? आप यहां पर लिखेंगे सर बबल नंबर टू के लिए। And when you write for the bubble number two, bubble number two का इनसाइड प्रेशर कितना है बच्चा? पी टू। तो आप लिखेंगे sir P two minus P naught is equal to उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो कितना है बच्चा? टू are है। तो आप यहां पर लिखेंगे sir four S divided by two R, ultimately it comes out to be two S divided by R. कितना आ जाएगा बच्चा? Two S divided by R. आपसे पूछा है excess pressure corresponding to the atmosphere, छोटे वाले बबल का excess pressure corresponding to the atmosphere, it simply indicate very simple concept बच्चा, एंड that is आपको पूछा है P one minus P naught का वैल्यू कितना होगा।
अगर आप यहां पर देखें, यहां पर ये P to negative है और यहां पर ये P to positive है। अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दूं, इसको इक्वेशन नंबर टू नाम दूं बच्चा, सिंपल एक कहानी करिए, समीकरण नंबर एक को समीकरण नंबर दो से, equation number one should be added with the equation number two. तो जब आप इसे ऐड करेंगे P two P two cancel out हो जाएगा बच्चा, P one minus P two यही आपके पास बचेगा, P one minus P naught is equal to, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, it comes out to be sir six S divided by R. Simple सा फंडा, and the correct answer comes out to be six S divided by R. Right everyone, पहुंच गई बच्चा बात? बहुत बढ़िया, amazing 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 Sonia, right. चलिए thank you so much Anupam, right. आगे बढ़ते बच्चा, आगे बढ़ते एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछा है। A soap bubble is blown into the with the help of a mechanical pump. गुब्बारा फुलाते हैं ना, गुब्बारा, सोप बबल वाली बात करा, गुब्बारा ले लेते हैं अपन, ठीक है। तो soap bubble is blown with the help of a mechanical pump at the mouth of the tube. The pump produces a certain increase per minute in the volume of the bubble. Volume bubble का बढ़ रहा है irrespective of its internal pressure. Internal pressure is constant बच्चा, ठीक है। यहां पर इस बात पर जरा विचार करिएगा, irrespective irrespective of, तो यहां पर यार इंटरनल प्रेशर भी तो चेंज होगा। Irrespective of its internal pressure, the graph between the pressure inside the soap bubble and the time t will be। अच्छा चलो, प्रेशर तो बदलना चाहिए, प्रेशर तो बदलना चाहिए, प्रेशर कांस्टेंट नहीं हो सकता, राइट जी, बिल्कुल Hamza, it will be benefit you, it will benefit you बच्चा, राइट। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो you can write one thing, अगर आपके पास बबल है, कैसा बबल है बच्चा, एक है सोप बबल, साबुन वाला बबल, ठीक है जी, ये रहा बबल। और अगर आप इसमें बात करेंगे एक्सेस प्रेशर की, तो वो होता है बच्चा four T divided by R. क्या होता है बच्चा, four T divided by R. Since आप बोलेंगे अगर वॉल्यूम आपका इंक्रीज हो रहा है तो करस्पॉन्डिंग टू that radius भी तो इंक्रीज होना चाहिए। अगर आप टाइम बढ़ा रहे हैं, if you are increasing the time, तो with increase in time, with increase in time volume is increases, and अगर वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है तो are should increase बच्चा, और अगर are increase कर रहा है तो प्रेशर should decrease. तो प्रेशर का जो वेरिएशन होगा with the time it will be comes out to be rectangular hyperbola. Understood बच्चा? प्रेशर का graph comes out with be rectangular hyperbola. बहुत आसान आसान चीजें थी, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर्स थे बच्चा। तो टाइमिंग्स आपको पता ही है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे आपसे मुलाकात होती है seven eight nine P M biology physics and chemistry twelfth grade के लिए आपके यहां पर जो है मुलाकात होती है Friday Saturday Sunday biology physics and chemistry seven eight nine P M. And एक और चीज आपको यहां पर लास्ट में बताना चाहूंगा, फिजिक्स अगर आपको परेशान कर रही है तो विजुअलाइज करिए आप मेरे साथ मिलकर एमएस लाइव कोड का इस्तेमाल करके explore the plus with with the फंडा कि यार फॉर श्योर अगर हम यहां आ गए तो हम वहां पहुंच जाएंगे जहां हम जाना चाहते हैं। Get immediate ten percent off बच्चा एंड my personalised attention. मैं हमेशा कहता हूं ये जिम्मेदारी मुझ पर छोड़ दो कि तुम्हारी फिजिक्स क्या होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, ठीक है, राइट, बहुत बढ़िया। So let's crack it guys, और उसके लिए आपको फटाफट से unacademy neet के परिवार का हिस्सा बनना पड़ेगा, ठीक है। We have sister channels for J E E and foundation as well, right ji. So subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आप घर बैठे क्वालिटी एजुकेशन को एक्सेस कर सके। हैशटैग neet live daily के साथ अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करते रहना। सो लाइक करें बच्चा एंड शेयर जरूर करें। अंत में आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, <clears throat> राइट, ठीक है जी। चलिए, so bye bye guys, love you all, all the very best. और कहीं जाना नहीं, रेडॉक्स रिएक्शन पर ऑक्सीडेशन आपको सर पढ़ा रहे थे और उसी फंडे को आज आगे कंटिन्यू करेंगे। अमेजिंग सा रिस्पॉन्स आप लोगों ने कल, आपने जो मोहब्बत दी, आपने जो प्यार दिया, that is truly amazing बच्चा। तो अभी भी कहीं जाना मत, बने रहना अनूप सर के साथ, अनूप वशिष्ठ सर के साथ, आपके गुरु वशिष्ठ के साथ, ताकि आप अपने केमिस्ट्री के फंडे क्लियर कर सके with more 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 deeper knowledge बच्चा, ठीक है जी, right. So be the part of Unacademy NEET, right, be with him for the chemistry. अपना प्यार दिखाते रहे, बरसाते रहे और मजे करते रहे। अंत में आप सभी लोगों ने मेरी बात को बहुत शांति से सुना, इसके लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद करता हूं। Thank you so much, love you all, bye bye.